आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि अर्थी का अर्थ क्या होता है, इसके लिए इंग्लिश में किस वर्ड का यूज़ होता है और साथ में कुछ उदाहरण वाक्यों से भी इसे और अच्छे से समझेंगे। तो सबसे पहले अर्थी का अर्थ समझते हैं। अर्थी का कई तरीके से इस्तेमाल किया जाता है। एक तो अर्थी का मतलब होता है कुछ प्रार्थना करने वाला, यानी जिसे हम प्रार्थी कहते हैं, यानी कोई चाह या ग़र्ज रखने वाला जो व्यक्ति होता है उसको अर्थी कहा जाता है, जैसे प्रार्थी कहते हैं या अर्थी कहते हैं। इसके अलावा जब किसी की मृत्यु हो जाती है तो बांस की एक शैया बनाई जाती है और जिसके ऊपर जो मृत शरीर है उसको शमशान घाट में ले जाया जाता है और अंतिम संस्कार वहां पर किया जाता है। तो जिस बांस की शैया पर लिटाकर शरीर को, मृत शरीर को शमशान तक ले जाया जाता है अंतिम संस्कार के लिए, तो उसे अर्थी कहते हैं। इस अर्थी को इंग्लिश में बियर कहा जाता है, B I E R bier. इसके अलावा अर्थी का मतलब अर्थ वाला भी होता है। जैसे कई बार हम कहते हैं विपरीतार्थी शब्द, अर्थी मतलब अर्थ वाला, तो विपरीत अर्थ वाला या उल्टे अर्थ वाला, तो अर्थी का मतलब अर्थ वाला या मतलब वाला या मीनिंग वाला। तो आइए अब हम अर्थी को कुछ उदाहरण वाक्यों से समझें। जैसे कि आप ये कह सकते हैं कि अर्थी को श्मशान घाट ले जाया गया, या फिर आप कह सकते हैं अर्थी की तैयारियों में बहुत से लोग शामिल थे।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।